Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार साथियों, स्वागत करता हूं सबका इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है स्टडी विद PN LODHA। साथियों, रीट शिक्षक भर्ती हेतु सामाजिक अध्ययन का लेवल टू वालों के लिए तीसरा test paper लेकर आया हूं। तीस क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, व्याख्यात्मक हल बताऊंगा और साथियों जो एग्जाम रिव्यू के क्वेश्चन है वो आज मैं लेकर के आया हूं आपके लिए। तो जी हाँ, अच्छे से वीडियो को देखना मित्रों, एक एक क्वेश्चन को अच्छी तरह से मैं आपको बताते हुए चलूँगा। साथियों इसमें देखिए पहला क्वेश्चन आपके आता है, निम्न में से राजस्थान के कौन से जिलों में नदी नहीं है। मैंने ये भी लिखा है कि ये क्वेश्चन कौन-कौन से एग्जाम में आ चुका है, तो पीएसई 2013 में, पटवार 2011 में, आरएस प्री एग्जाम उन्नीस सौ अंठानवे में और सेकंड ग्रेड एग्जाम 2011 में ये क्वेश्चन आ चुका है। साथियों राजस्थान के कौन से जिलों में नदी नहीं है? बाड़मेर व जालोर, बीकानेर व चूरू, जैसलमेर व जोधपुर और श्री गंगानगर व हनुमानगढ़। तो मित्रों अगर हम बात करें कि राजस्थान के वो कौन से दो जिले हैं, तो वो है आपके बीकानेर और चूरू। ये मात्र दो जिले ऐसे हैं जिनमें कोई भी नदी नहीं है साथियों। दूसरा विकल्प आपका सही है प्रश्न संख्या एक में। चलिए नेक्स्ट आते हैं मित्रों प्रश्न नंबर दो पर। साथियों प्रश्न नंबर दो है, राजस्थान में कौन सी जलवायु नहीं पाई जाती है। मित्रों एक एक क्वेश्चन बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है। देखिए ये क्वेश्चन आया था महिला पर्यवेक्षक एग्जाम 2015 में। शुष्क जलवायु, अर्धशुष्क जलवायु, आर्द्र जलवायु और ध्रुवीय जलवायु। तो साथियों राजस्थान में कौन सी जलवायु नहीं पाई जाती है मित्रों? अगर हम बात करें तो राजस्थान में शुष्क, आर्द्र और अर्धशुष्क ये तीनों तो पाई जाती है, लेकिन ध्रुवीय जलवायु राजस्थान में नहीं पाई जाती है साथियों। तो आपके चौथा विकल्प प्रश्न नंबर दो में सही है। नेक्स्ट आता है प्रश्न नंबर तीन, अरावली का दूसरा उच्चतम शिखर है। आर टेट लेवल टू 2011 के एग्जाम में ये क्वेश्चन आ चुका है। जरगा, शेर, तारागढ़ और अचलगढ़। तो साथियों अरावली का दूसरा उच्चतम पूछा है, दूसरा उच्चतम शिखर। तो साथियों गुरु से जरा, तो गुरु से गुरु शिखर तो सबसे ऊंची है और से मतलब शेर, जिसकी ऊंचाई की अगर हम बात करें तो ये लगभग पंद्रह सौ संतानवे मीटर ऊंची है साथियों। जबकि पहले नंबर पे कौन सी आती है? गुरु शिखर आती है, जो 1722 मीटर के लगभग ऊंचाई इसकी है। तो साथियों याद रखना होगा आपको इन चीजों को। दूसरा विकल्प तीसरे क्वेश्चन में सही है मित्रों। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर चार पर। कौन सा अजैव संसाधन नहीं है? अजैव संसाधन नहीं है। आर टेट लेवल टू 2011 का क्वेश्चन है।
मृदा, चट्टान, पौधे और खनिज। तो साथियों देखिएगा, अजैव संसाधन नहीं है तो मृदा, चट्टान, खनिज तीनों को ही अजैव संसाधन माना जाता है। लेकिन पौधे, पौधे कौन से संसाधन में आएंगे साथियों? पौधे जैविक संसाधन के अंतर्गत आते हैं, जैसे मानव है, जैसे पशु पक्षी है, जीव जंतु है, वनस्पति है, ये सभी जैविक संसाधन में आते हैं। जबकि अजैव संसाधन की बात करें तो समस्त जो खनिज होते हैं साथियों, भूमि, मिट्टी, पवन, जल, सौर ज्वारी और भूतापीय ऊर्जा इत्यादि, ये चीजें साथियों अजैव संसाधन के अंतर्गत आती है। तो आपके तीसरा विकल्प सही है प्रश्न नंबर चार में। चलिए आगे बढ़ेंगे साथियों प्रश्न नंबर पांच पर। निम्न में से किस स्थान पर एंटीबायोटिक दवाओं की उत्पादक इकाई है? आर टेट लेवल टू 2012 का क्वेश्चन है साथियों। ऋषिकेश, देहरादून, शिमला और चंडीगढ़। तो साथियों अगर हम बात करें एंटीबायोटिक दवाओं की उत्पादक इकाई, तो साथियों ये ऋषिकेश में है। कहां पर है ये? ऋषिकेश में है साथियों। आपके प्रथम विकल्प सही रहेगा प्रश्न संख्या पांच में। मित्रों अगर हम बात करें तो ये जो ऋषिकेश में प्रमुख औषधि निर्माण करने वाली एक कंपनी है जिसका नाम है Indian drugs and pharmaceuticals limited, pharmaceuticals sorry, तो ये ऋषिकेश में ही स्थित है जो कि एंटीबायोटिक दवाओं का उत्पादन करती है। पहला विकल्प सही है साथियों। नेक्स्ट प्रश्न नंबर छः, सिकंद सिंदरी किसके उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? आर टेट लेवल टू 2011 का क्वेश्चन है। पेट्रो रसायन, सूती वस्त्र, रासायनिक उर्वरक और सीमेंट। तो साथियों सिंदरी की बात करें तो सिंदरी इनमें से किसका उत्पादन करता है सिंदरी में? तो साथियों राइट आंसर है रासायनिक उर्वरक के लिए सिंदरी प्रसिद्ध है साथियों। देखिए सिंदरी जो कि झारखंड में स्थित है, कहां पर स्थित है? झारखंड में स्थित है। ये जो कारखाना है ये सन उन्नीस सौ इक्यावन में खोला गया था सिंदरी, जिसमें रासायनिक उर्वरक का उत्पादन किया जाता है। इसलिए तीसरा विकल्प सही रहेगा साथियों प्रश्न नंबर छह में। चलिए आगे बढ़ेंगे साथियों प्रश्न नंबर सात पर। चावल उत्पादन में भारत का विश्व में स्थान है। सेकंड ग्रेड 2011 का क्वेश्चन है साथियों। पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा। तो मित्रों चावल के उत्पादन में भारत का कौन सा स्थान है? मित्रों राइट आंसर है इसका दूसरा। कौन सा स्थान है भारत का विश्व में चावल उत्पादन में? दूसरा स्थान है। जबकि अगर हम प्रथम स्थान की बात करें तो सर्वाधिक चावल का उत्पादन चीन में होता है साथियों। कहां पर? चीन में होता है। याद रखिएगा इस क्वेश्चन को भी। चलिए आगे बात करेंगे साथियों प्रश्न नंबर आठ की। आठवां क्वेश्चन, भारत में किस फल का सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है? कृषि पर्यवेक्षक 2019 का क्वेश्चन है। अमरूद, केला, अनार और आंवला। तो साथियों सबसे ज़्यादा उत्पादन कौन से फल का होता है भारत में? मित्रों दिए गए विकल्पों में से सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है केले का। किसका होता है साथियों? केले का। विश्व में सबसे ज़्यादा केले का उत्पादन भारत में ही होता है, लेकिन निर्यात बहुत ही कम होता है, इतना ज़्यादा नहीं होता है जितना उत्पादन होता है साथियों। सेकंड विकल्प आपका आठवें क्वेश्चन में सही है। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर नौ की ओर। मित्रों प्रश्न नंबर नौ है, टाइगर स्टेट कहा जाता है। आर टेट लेवल टू 2011 का क्वेश्चन। राजस्थान को, महाराष्ट्र को, मध्य प्रदेश को और मिजोरम को। तो साथियों अगर हम बात करें टाइगर स्टेट की तो ये एमपी या मध्य प्रदेश को कहा जाता है। मित्रों सर्वाधिक बाघों की संख्या वाले राज्यों की अगर हम बात करें तो सबसे ज़्यादा बाघों की संख्या मध्य प्रदेश में ही है। देखिए तीसरा विकल्प आपका सही रहेगा प्रश्न संख्या नौ में। नेक्स्ट प्रश्न संख्या दस पे आते हैं साथियों। भारत में निम्न में से कौन सा जैव विविधता तप्त स्थल है? आर एस प्री एग्जाम 2015 में आया था क्वेश्चन। पूर्वी घाट, गंगा के मैदान, सुंदरवन और पश्चिमी घाट। तो मित्रों सबसे ज्यादा बताइएगा जैव विविधता तप्त स्थल आपसे पूछा गया है, तो मित्रों राइट आंसर इसका रहेगा पश्चिमी घाट। भारत में दो जैव विविधता तप्त स्थल है, एक तो है आपके पश्चिमी घाट जो कि विकल्प में है, और एक है आपके पूर्वी हिमालय। क्या है? पूर्वी हिमालय। तो ये दो तप्त स्थल है साथियों। तो यहाँ पश्चिमी घाट विकल्प में है, तो इसलिए यहाँ पर चौथा विकल्प आपका सही है साथियों दसवें क्वेश्चन में। चलिए आगे बढ़ेंगे साथियों प्रश्न नंबर ग्यारह पर। ग्यारहवां क्वेश्चन, गंगा नदी निकलती है। यूपी टेट और यू टेट 2017 में ये क्वेश्चन आया था साथियों। विकल्प है अरावली श्रेणी से, लद्दाख ग्लेशियर से, गंगोत्री ग्लेशियर से और मिलाप ग्लेशियर से। तो मित्रों गंगा भारत की सबसे लंबी नदी है भारत की, और ये निकलती है साथियों गंगोत्री ग्लेशियर से। कहां से निकलती है? गंगोत्री ग्ले, ग्लेशियर से ये निकलती है। इसकी कुल लंबाई की बात करें तो 2525 किलोमीटर है मित्रों। पवित्र नदी भी जिसको कहा जाता है। तीसरा विकल्प आपका सही है ग्यारहवें क्वेश्चन में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर बारह, भागीरथी अलकनंदा से मिलती है। सेकंड ग्रेड जीके में ये क्वेश्चन आया था, संस्कृत शिक्षा विभाग में 2019 में भी ये क्वेश्चन आया था साथियों। देखिए देवप्रयाग में, विष्णु प्रयाग में, कर्ण प्रयाग में और रुद्रप्रयाग में। तो मित्रों प्रश्न नंबर बारह में राइट आंसर रहेगा आपका भागीरथी अलकनंदा से देवप्रयाग में मिलती है। कहां पर मिलती है साथियों? देवप्रयाग में मिलती है। प्रथम विकल्प आपका सही है बारहवें में। नेक्स्ट बात करेंगे प्रश्न नंबर तेरह की। तेरहवां क्वेश्चन, मानसून शब्द किस भाषा के शब्द से बना है? सेकंड ग्रेड उर्दू 2011 में ये क्वेश्चन आया था साथियों। तो फारसी, जर्मन, अरबी और अंग्रेजी। तो मित्रों अगर हम बात करें मानसून शब्द की तो ये अरबी भाषा से बना है। अरबी भाषा में एक शब्द होता है मौसिम। क्या होता है? मौसिम। इससे ही मानसून शब्द बना है। तीसरा विकल्प सही है तेरहवें क्वेश्चन में।
प्रश्न नंबर चौदह पे हम आ चुके हैं। देखिए चौदहवा क्वेश्चन है, भारत आकार में दुनिया का पांचवा सबसे बड़ा देश है, दुनिया का छठा सबसे बड़ा देश है, दुनिया का सातवां सबसे बड़ा देश है और इनमें से कोई नहीं। डीपीसी दिल्ली पुलिस कांस्टेबल 2014 के एग्जाम में ये क्वेश्चन आया था साथियों। देखिए अगर हम बात करें तो भारत आकार में दुनिया का कौन सा देश है साथियों? देखिए अगर प्रश्न नंबर चौदह में राइट आंसर आपका रहेगा, भारत दुनिया में आकार में सातवां सबसे बड़ा देश है। कौन सा? सातवां। तो साथियों यहाँ पर आपका तीसरा विकल्प सही है। भारत से बड़े क्षेत्रफल की दृष्टि से छह देश और हैं, जो कि साथियों जैसे रूस है भारत से बड़ा है, कनाडा भारत से बड़ा है, यूएसए भारत से बड़ा है, चीन भारत से बड़ा है और ब्राजील भारत से बड़ा है और ऑस्ट्रेलिया भारत से बड़ा है आकार में। और इसके बाद में छः छः देश तो ये और सातवें नंबर पे कौन है आकार में? भारत है साथियों। तो चौदहवें में तीसरा विकल्प सही है। चलिए आगे बढ़ेंगे साथियों प्रश्न नंबर पंद्रह पर। मित्रों प्रश्न नंबर पंद्रह आपके आता है, रेड डाटा पुस्तक में सम्मिलित है। यू टेट 2014 लेवल फर्स्ट का एक क्वेश्चन है साथियों। देखिए रेड डाटा पुस्तक का नाम तो सुना ही होगा आपने। इसमें क्या सम्मिलित होता है? संकटाग्रस्त प्रजातियां, सुभेद्य जीव, आपत्तिग्रस्त जीव और इनमें से सभी। तो मित्रों रेड डाटा पुस्तक या रेड डाटा बुक में लाल आंकड़े वाली किताब भी जिनको बोला जाता है, इसमें वो प्रजातियां सम्मिलित होती है जो संकटग्रस्त होती है मित्रों। विकल्प नंबर एक सही रहेगा प्रश्न नंबर पंद्रह में। साथियों आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर सोलह पर। किस जगह को फ्लो, फ्लोरा और फना सूचित करता है? यू टेट और यूपी टेट 2011 में ये क्वेश्चन आया था दोनों जगह पर। पेड़ पौधे और जंतुओं को, मछलियों एवं पेड़ पौधों को, जंतुओं एवं मछलियों को और पक्षियों एवं पेड़ पौधों को। तो साथियों अगर हम बात करें फ्लोरा की और फना की, तो मित्रों फ्लोरा का मतलब होता है वनस्पति और फना का मतलब होता है जीव, मतलब पेड़ पौधे और जंतुओं को फ्लोरा और फना सूचित करता है साथियों। विकल्प नंबर एक सही है आपका प्रश्न नंबर सोलह में। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर सत्रह पर।
साथियों, प्रश्न नंबर सत्रह देखिएगा, हेडली सेल निम्न में से किससे संबंधित है? हेडली सेल पूछा है किससे संबंधित है साथियों, विकल्प को देखिएगा। क्वेश्चन पीटीआई 2018 एग्जाम में आया था। पवन तंत्र, भूकंप संभावित क्षेत्र, ज्वालामुखी गतिविधि और ज्वार रचना से। तो मित्रों, हेडली सेल का नाम अगर हम बताएं कि ये किससे संबंधित है तो साथियों ये पवन तंत्र से संबंधित है। देखिए इसको हेडली सेल क्यों कहते हैं, क्योंकि इसका नाम जॉर्ज हेडली के नाम से रखा गया है, जिसने बताया था कि उष्णकटिबंधीय वायुमंडलीय परिसंचरण में लगभग 10 से 15 किलोमीटर के आसपास ये ऊंचाई पर जो पवनें बहती है वही हेडली सेल कहलाती है साथियों। तो इसको पवन तंत्र कहते हैं साथियों। आपका प्रथम विकल्प सही है सत्रहवें क्वेश्चन में। चलिए नेक्स्ट प्रश्न नंबर अठारह देखेंगे। अठारहवां क्वेश्चन, सूर्य ग्रहण होता है। आर एस प्री एग्जाम उन्नीस सौ निन्यानवे में आया था। प्रत्येक पूर्णिमा को, प्रत्येक अमावस्या को सूर्य, पृथ्वी व चंद्रमा के एक परिक्रमण तल पर आने पर और सूर्य, चंद्रमा व पृथ्वी के एक परिक्रमण तल पर आने पर। तो साथियों प्रत्येक पूर्णिमा पूर्णिमा को और प्रत्येक अमावस्या को तो होता नहीं है सूर्य ग्रहण। तीसरा या चौथा विकल्प साथियों, तो देखिए जैसे ये है सूर्य, इसके बीच में आ गई है पृथ्वी और इधर है चंद्रमा, तो फिर सूर्य ग्रहण थोड़ी होगा, हमें तो साफ साफ सूर्य दिखाई दे रहा है। लेकिन ये है सूर्य, यहाँ पर आ गई आ गया है चंद्रमा और यहाँ पर है पृथ्वी, तो चंद्रमा बीच में आ गया ना, तो उस स्थान का सूर्य हमें नहीं दिखाई देगा। तो मतलब चौथा विकल्प सही है साथियों, ऐसी स्थिति आने पर ही सूर्य ग्रहण होगा। आपका चौथा विकल्प सही है अठारहवें में। तो प्रश्न नंबर उन्नीस आपके आता है, राजस्थान में पंचायती राज पद्धति को अपनाने की तिथि है। कई बार क्वेश्चन आ चुका है, जैसे यूपी टेट 2020 में, सेकंड ग्रेड हिंदी एग्जाम 2012 में, आरपीएससी सेकंड ग्रेड एग्जाम 2011 में और स्टेनोग्राफर एग्जाम 2013 में ये क्वेश्चन आ चुका है साथियों। देखिए 26 जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन है, 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे है, 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ है या 15 अगस्त उन्नीस सौ अट्ठावन है। तो मित्रों अगर हम बात करें पंचायती राज पद्धति कब अपनाई गई थी, तो ये अपनाई गई थी साथियों राजस्थान में 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को। सबसे पहले पूरे भारतवर्ष में सबसे पहले राजस्थान में ही पंचायती राज व्यवस्था की शुरुआत की गई थी पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को नागौर के बगदरी गांव से की गई थी साथियों। ये शुरुआत कहां से? नागौर के बगदरी गांव से। तो सेकंड विकल्प आपका सही है प्रश्न नंबर 19 में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 20 पे आएंगे साथियों।
अशोक मेहता समिति का गठन कब किया गया? आर टेट 2011 लेवल टू में क्वेश्चन आ चुका है साथियों। देखिए विकल्प है 12 दिसंबर 1977 को, 12 दिसंबर उन्नीस को, 12 दिसंबर 1981 को और 12 दिसंबर उन्नीस सौ सत्तासी को। तो साथियों अशोक मेहता समिति का नाम तो सुना ही होगा, गठन कब किया गया? साथियों गठन की अगर हम बात करें तो इसका गठन किया गया था 12 दिसंबर 1977 को। मित्रों प्रश्न नंबर 21, राज्यपाल को कौन नियुक्त करता है? विकल्पों को देखिएगा साथियों। पहला विकल्प है भारत के मुख्य न्यायाधीश, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री। सी टेट 2018 का क्वेश्चन है साथियों। राज्यपाल की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? सी टेट लेवल सेकंड 2018 में एक क्वेश्चन आया था। तो मित्रों राज्यपाल की नियुक्ति की जाती है राष्ट्रपति के द्वारा। किसकी की किसके द्वारा? राष्ट्रपति के द्वारा। मित्रों अनुच्छेद 155 में ये प्रावधान है कि राज्य के राज्यपाल को राष्ट्रपति अपने हस्ताक्षर और मुद्रा सहित अधिपत्र द्वारा नियुक्त करता है। तो विकल्प नंबर दो सही है इक्कीसवें में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 22, मुख्यमंत्री का चुनाव कैसे होता है? सी टेट 2011 और सेकंड ग्रेड 2019 संस्कृत शिक्षा में ये क्वेश्चन आ चुका है। देखिए अगर हम बात करें पहले विकल्प की तो चुनाव में बहुमत प्राप्त करने वाली पार्टी के अध्यक्ष को मुख्यमंत्री बनाया जाता है। चुनाव में बहुमत प्राप्त करने वाली पार्टी के विधायकों द्वारा, प्रधानमंत्री के सुझाव पर भारत के राष्ट्रपति द्वारा और गवर्नर की संस्तुति पर भारत के राष्ट्रपति द्वारा। तो साथियों प्रत्येक राज्य का जो मुख्यमंत्री होता है उसका चुनाव होता है। चुनाव में जो पार्टी बहुमत प्राप्त करती है उसके जो विधायक होते हैं उनके द्वारा ही मुख्यमंत्री का चुनाव किया जाता है। तो विकल्प नंबर दो सही रहेगा आपका प्रश्न नंबर 22 में। नेक्स्ट आता है साथियों प्रश्न नंबर तेईस, तेईसवां क्वेश्चन, उच्चतम न्यायालय का न्यायाधीश अपने पद से त्यागपत्र किसको संबोधित करता है? फर्स्ट ग्रेड 2020 और 2020 पॉलिटिकल साइंस का क्वेश्चन है साथियों। भारत के मुख्य न्यायमूर्ति को, राष्ट्रपति को, कानूनी मंत्री को और प्रधानमंत्री को। तो बताइए तेईसवें का राइट आंसर साथियों। मित्रों प्रश्न नंबर तेईस में आपके राइट आंसर आता है जो उच्चतम न्यायालय का न्यायाधीश है वो अपने पद से त्यागपत्र राष्ट्रपति को संबोधित करता है। किसको संबोधित करता है? राष्ट्रपति को ही संबोधित करता है साथियों। सेकंड विकल्प आपका सही है तेईसवें क्वेश्चन में। नेक्स्ट देखेंगे मित्रों प्रश्न नंबर चौबीस को। तो चौबीसवें क्वेश्चन पे चलते हैं। भारतीय संसद से अभिप्राय है पीएसआई दो उन्नीस सौ छियानवे, पीसीई पुलिस कांस्टेबल एग्जाम 2011 और 2014, फर्स्ट ग्रेड एग्जाम 2011 और सीजी टेट 2011 में एक क्वेश्चन आ चुका है साथियों। तो देखिए भारतीय संसद का मतलब राष्ट्रपति, लोकसभा व राज्यसभा से होता है, या फिर लोकसभा से होता है, या फिर प्रधानमंत्री राज्यसभा और लोकसभा से होता है, और लोकसभा व राज्यसभा से होता है। तो भारतीय संसद का निर्माण होता है साथियों राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा से। देखिए भारत का अनुच्छेद, संविधान का अनुच्छेद 79 कहता है कि भारत की संसद, राष्ट्रपति और राज्यसभा जो कि उच्च सदन होता है और लोकसभा जो कि निम्न सदन होता है, इससे मिलकर बनती है। तो विकल्प नंबर एक सही है साथियों प्रश्न नंबर चौबीस में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर ट्वेंटी फाइव, राज्यसभा का सभापति कौन होता है? आर टेट 2011 और यूपी टेट 2016 में एक क्वेश्चन आ चुका है। उपराष्ट्रपति, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और लोकसभा अध्यक्ष। तो साथियों राज्यसभा का सभापति ये होता है उपराष्ट्रपति। देखिएगा राज्यसभा का अध्यक्ष राज्यसभा का सदस्य नहीं होता है साथियों, बल्कि भारत का उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होता है, जिसका वर्णन संविधान के नेवासी एक अनुच्छेद में किया गया है मित्रों। विकल्प नंबर एक सही है 25 में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 26 देखेंगे मित्रों। छब्बीसवां क्वेश्चन शिक्षण से संबंधित है। निम्न में से सामाजिक विज्ञान की नवीन संकल्पना कौन सी है? तथ्यात्मक सूचनाओं को एकत्रित करना, सामाजिक प्रथाओं का अध्ययन, मानवीय संबंधों का अध्ययन एवं समाज को श्रेष्ठ बनाना और अंतर्राष्ट्रीय संबंधों का अध्ययन करना। तो साथियों नवीन संकल्पना की यदि हम बात करें सामाजिक विज्ञान की, तो वो है मानवीय संबंधों का अध्ययन करना और समाज को श्रेष्ठ बनाना। आपका तीसरा विकल्प सही है साथियों प्रश्न नंबर 26 में। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर 27 पर। सत्ताईसवां क्वेश्चन, सामाजिक अध्ययन शिक्षण का मुख्य उद्देश्य छात्रों में निम्न भावना का विकास करना है। राष्ट्रीयता की भावना का विकास, प्रांतीयता की भावना का विकास, स्थानीय विशेष की भावना का विकास और जातीयता की भावना का विकास। तो जातीयता और स्थान विशेष तो इतनी छोटी सोच तो सामाजिक विज्ञान की होगी नहीं, बल्कि इसका मुख्य उद्देश्य होता है राष्ट्रीयता भावना की भावना का विकास हो छात्रों के अंदर। विकल्प नंबर एक सही है साथियों 27 में। नेक्स्ट आता है मित्रों प्रश्न नंबर 28, उच्च प्राथमिक स्तर पर कौन सा सामाजिक अध्ययन में सम्मिलित नहीं होता है? दर्शन शास्त्र, राजनीति शास्त्र, भूगोल और इतिहास। तो साथियों यूपीएससी स्तर पर भूगोल, इतिहास, राजनीति तीनों चीजें होती है, लेकिन दर्शन शास्त्र नहीं होता है। तो विकल्प नंबर एक सही है आपके 28 में। दर्शन शास्त्र तो उच्च कक्षाओं में आता है टेंथ के बाद में। चलिए नेक्स्ट बात करेंगे साथियों प्रश्न नंबर 29, शैक्षिक क्षेत्र में पाठ्यचर्या का तात्पर्य है पढ़ाने का तरीका, मूल्यांकन प्रक्रिया, विद्यालय का संपूर्ण कार्यक्रम और कक्षा में प्रयुक्त हेतु विशेष सामग्री। तो साथियों पाठ्यचर्या का मतलब यूँ नहीं है कि पढ़ाने का तरीके को हम पाठ्यचर्या कहेंगे, शिक्षण विधि कहेंगे इसको। तो मूल्यांकन प्रक्रिया बाद में की जाती है, बल्कि विद्यालय का जो संपूर्ण कार्यक्रम होता है वो पाठ्यचर्या के अंतर्गत आ जाता है, करिकुलम जिसको हम बोलते हैं साथियों। तीसरा विकल्प 29 में सही है। अब अंतिम और तीसरा क्वेश्चन, तो साथियों ये इतने क्वेश्चन हमने कराए करे हैं। आशा है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। लगे तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूले साथियों।
तीसवा क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा चर्चा का एक रूप है जो सामूहिक रचनात्मक विचार को सक्षम बनाता है? वाद विवाद, प्रश्नोत्तरी, संगोष्ठी और मस्तिष्क उद्वेलन। तो साथियों नाम तो सुना होगा मस्तिष्क उद्वेलन का, जिसके जनक है आशबर्न। तो साथियों ये चर्चा का ही एक रूप है जो सामूहिक रचनात्मक विचार को सबसे ज्यादा सक्षम बनाने का कार्य करता है। चौथा विकल्प सही है तीसवें क्वेश्चन में। तो इसके बाद साइकोलॉजी का भी 2011, 2012, 2016, 2018 के एग्जामों के क्वेश्चनों का वीडियो आ रहा है, उसको भी जरूर अटेंड करेगा। मिलते हैं साथियों अगले वीडियो में। सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद।